Hello friends, welcome to the chef. तो फ्रेंड्स चलिए आज हम लेकर आए हैं आपके लिए कीमा और भिंडी। जी हाँ फ्रेंड्स, qeema bhindi बहुत ही मज़ेदार सी डिश बनके तैयार हुई थी। इसे हमने आपके लिए किस तरह इजी बनाया है देख लेते हैं। यहाँ हमने भिंडी ली है 500 ग्राम, जिसे हम बारीक काट लेंगे। यहाँ हमने कीमा भी लिया है 500 ग्राम। अब एक कढ़ाई लेंगे, इसमें हम 200 ग्राम तेल गरम कर लेंगे और कुछ हम खड़े गरम मसाले लेंगे। 2 हमने हरी इलायची, 1 बड़ी इलायची, 2 दालचीनी के टुकड़े और 1 टीस्पून काली मिर्चें ली हैं, जिसे हम तेल में डाल देंगे। और अब हमने ली है प्याज, जिसे हमने 2-3 डली प्याज की ली थी मीडियम साइज़ की, इसे हमने बारीक काट लिया था। और प्याज को भी हमें गोल्डन फ्राई करना है, तो इस तरह हम चलाते हुए प्याज को अपनी गोल्डन फ्राई कर लेंगे ताकि प्याज बीच में से जले नहीं। और चम्मच चलाने से लगातार प्याज एक जैसी फ्राई होगी सब तरफ से। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारी प्याज फ्राई हो चुकी है। तो हमें इसी तरह से चाहिए थी कुछ। तो अब हम इसमें 2-3 हरी मिर्चें तोड़ के डाल देंगे और साथ साथ हम इसमें जो हमने कीमा रखा था धोके, अब वो डाल देंगे। और यहाँ पे कीमा भी अपना पानी छोड़ता है, तो हमें कीमे को भी अच्छे से मिक्स करना है प्याज में। तो हम इसमें थोड़े से और मसाले ऐड कर लेते हैं साथ साथ। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ तो हमने प्याज और कीमे को अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो चलिए हम थोड़े से मसाले और ऐड कर लेते हैं, जैसे कि हम 2 टीस्पून इसमें डाल देंगे लहसुन अदरक का पेस्ट और साथ में डाल देंगे हम नमक स्वाद अनुसार, 1 टीस्पून लिया है हमने। और 1/4 टीस्पून लेंगे हम हल्दी पाउडर और 1 टीस्पून ही हम इसमें डाल देंगे रेड मिर्च पाउडर। और मिर्चें आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं फ्रेंड। और 1 टीस्पून ही लेंगे हम धनिया पाउडर। अब इन सभी चीज़ों को हमने जितने सूखे मसाले लिए हैं उन सभी चीज़ों को अच्छे से कीमे में मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ हमारे सारे कीमे में मसाले मिक्स हो चुके हैं और कीमा जो अपना पानी छोड़ता है हमें उस पानी को भी सुखा लेना है। और जब वो पानी सूख जाएगा तो हम इसमें 1 कप के करीब पानी ऐड कर देंगे ताकि अब हमें कीमे को गलाना है। तो यहाँ हमने पानी ऐड कर दिए है। अब हम इसको अच्छे से बॉइलिंग आने के बाद इसे ढक देंगे 10 मिनट के लिए और गैस सिम कर देंगे ताकि हमारा कीमा गल जाए। तो चलिए हम 10 मिनट बाद इसे चेक कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे कीमे का पानी सूख चुका है और कीमा भी हमारा गल चुका है। और आप चाहें तो इसे कुकर में भी गला सकते हैं, पर क्योंकि कीमा बारीक था तो मैंने कढ़ाई में ही गलाया है। तो ये हमारा कीमा गल चुका है।
तो इसे हम एक बार अच्छे से थोड़ा और भून लेंगे ताकि जो थोड़ा बहुत पानी बचा हो वो भी ख़त्म हो जाए। अब इसमें हम 1 टीस्पून गरम मसाला पाउडर डाल देंगे। अब जब कीमा अच्छे से भुन जाएगा तो हम इसमें भिंडियाँ जो हमने काटी थी वो डाल देंगे। अब सारी भिंडियों को हमें अच्छे से कीमे में कोट कर देना है ताकि हमें भिंडी भी गलाना है। कीमा तो हमारा पक चुका है। अब सारी भिंडियों को हम अच्छे से कीमा में मिक्स कर देंगे। यहाँ हमने भिंडियाँ और कीमा सब मिक्स कर दिया है अच्छे से। अब हम इसे सिम गैस कर देंगे और 5 से 10 मिनट के लिए इसे ढक देंगे। जितनी देर के लिए हमारी भिंडी गलती है उतनी देर के लिए। भिंडी गलने के बाद हम इसे चेक कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे हमारी भिंडी गल चुकी है और कीमे ने तेल भी छोड़ दिया है, मतलब कि हमारा कीमा और भिंडी तैयार हो चुका है बनके। तो इसे आप थोड़ी देर चला के और भून सकते हैं। बस ये थोड़ी सी देर में और भून के रेडी हो गई है। तो आप चाहें तो इसको बिल्कुल गर्मा गर्म ही सर्व कर सकते हैं और गर्मा गर्म तो ये बहुत ही मज़ेदार लगेगी। तो चलिए इसे हम डिश आउट कर लेते हैं। फ्रेंड्स, आप इसे एक बार अपने किचन में बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिए, अपनी फैमिली फ्रेंड के साथ एंजॉय कीजिए और लाइक और शेयर करना तो आप बिल्कुल मत भूलिए। फ्रेंड्स, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। फ्रेंड्स, इसी तरह की आपको नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं। अपना ख्याल रखिए। बाय।